प्रित्वी के तक्रीबन 30 प्रश्र हिस्से पर जमीन और 70 प्रश्र हिस्से पर जल मौजूद है भूब भाग देशों की अलग-अलग सिमाएं में ये स्मूदर भी अलग-अलग सिमाओं में बटा हुआ हैं जिने आखों से देख पाना मुंकिन नहीं लेकिन कुद्रत का देखिए धर्ती पे दो महासागर की सिमाई ऐसी हैं जो आपस में मिलते हुए भी बिलकुल अलग-अलग नजर आती हैं ये नजारा जो कोई देखता है वो दंग रह जाता है कुछ लोग इसे चमतकार मांते हैं वैसे इसकी असल वज़ा काफी दिल्चस्प है जब आप जा इन दोनों के मिलन का ये नजारा दुनिया में सबसे अनुखा है क्योंकि इन दो महासागर का पानी आपस में घुलता मिलता नहीं बलकि बिलकुल अलग-लग रंगों का नजर आता है यहां से गुजने वाले पानी के जहारों से ये नजारा देखा जा सकता है आसमान से पर जाग की एक दिवार साफ नजर आती है वास्तम में दोनों का पानी एक दूसरे से बिलकुल अलग दिखने का एक खास कारण है विग्यानिकों का मत है कि ये पानी के घंतव और उसमें तामान समेद के बातों से जुड़ा हुआ है तमाम शोद के बाद विग्यानिकों ने ये सिट्टा निकाला है कि इस जगा पर खारे और मीठे पानी के अलग अलग घंतव और उसमें मजूद लवन और तामान के अलग होने के कारण ये दोनों पानी आपस में पूरी तरह से नहीं मिल पाते प्रशात महासागर का पानी ग्लेशियर से आने के कारण हलका निला और नमक रहत होता है जबकि हिंद महासागर का पानी काफी खारा होता है इन दोनों महासागरों का पानी उपरी सता पर भिन्य घंतव का होने के चलते आपस में नहीं मिल पाता ये पानी जब आपस में टक कराता है तो कुछ जाग पैदा होता है और यह जाग उपरी सता पर एक सीमा रिखा की तरह नजर आती है सूरज की रोशनी में खारे और मिठे पानी के अलग लग घंतब के कार्म दोनों पानी को की माने तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है और यह दोनों माह सागर कहीं न कहीं जाकर तो आपस में पूरी तरह मिल ही जाते होंगे बस समुंतर की उपरी सता पर अलग अलग घंतब वाले पानी के टैकराने से पैदा होने वाली दिवार दोनों माह सागरों का अलग होने का नोखा नजारा पेश करती है तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही धन्यवाद